Bihar S T T 2019 के मामले में जो अभी तक मामला दर्ज हुआ या जो क्वालिफाइड लोग हैं वो अपने तरीके से दलील पेश कर रहे हैं, उनमें मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, लेकिन एक जो कमेंट्स है जिससे मैं सबसे ज़्यादा प्रभावित होता हूँ वो है बीपी। उन्होंने कहा एक कमेंट में कि Social Science के एसटीईटी फेल स्टूडेंट से आग्रह है कि उसके साथ जो नाइंसाफ़ी हुआ है, जो विद्यार्थी फेल होने वाला था उसको पास कर दिया गया और पास वाले जिसको कभी भी उम्मीद नहीं था उसको फेल कर दिया गया, और जो कभी नहीं सोचा था कि हम पास होंगे वह पास होकर अपने आप को तीस खान मान समझता है। इसलिए सभी भाई एकजुट होकर Social Science विषय पर हाई कोर्ट में केस करे, जैसे कि मैथ वाले कर रहा है। आज कहाँ चला गया नीरज कुमार का शिक्षा सुधार रोजगार? वह किसी तरह एस टी ई टी में पास कर गया तो आज उसका बोलती बंद हो गया। यही नीरज कुमार ना 2017 में बी टी ई टी फेल कर गया था तो अभी तक केस केस खेल रहा है और गलत प्रश्न के बदले मार्किंग की बात कर रहा है। बोल रहा था कि शिक्षा सुधार रोजगार व शिक्षा सुधार रोजगार की आड़ में अपना स्वार्थ के लिए लड़ता था। आज तो एस टी टी विद्यार्थी के साथ अन्याय हुआ है, उसके खिलाफ उसका बोलती बंद हो गया। तो ये है हमारे बिहार की स्थिति, यानी जब अपना स्वार्थ पूरा हो जाता है तो दुनिया जाए कहीं भी, उसे कोई मतलब नहीं होता। केवल अपना पेट भरे, अपनी जुगाड़ मिले तो वह किसी के लिए भी नहीं आवाज़ उठाता, चाहे अन्याय हो, चाहे उसके घर में ही सबको क्यों ना गलत किया जाए। तो यही हाल हुआ। बीपी बताते हैं कि लोगों की कितनी ज़्यादा नैतिकता गिर चुकी है कि अपने स्वार्थ के आड़ में सबों को फेंक देना चाहते हैं लोग। यानी जब अपने आप पर बीतती है तो दुनिया के लिए खड़ी हो जाती है ताकि उसका स्वार्थ पूरा हो जाए, और जब उनको वह मिल जाता अधिकार तो दुनिया के अन्याय के साथ भी खड़ा होने में वो डर लगता है, लंबी लंबी बातें करता है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि एस टी ई टी में जो कुछ भी हुआ ये कहीं छिपा हुआ नहीं। मैं किसी की तरफ लेकर नहीं चल रहा हूं कि क्वालिफाई और डिसक्वालीफाई की बात करूं। जो क्वालिफाई है उनको भी न्याय मिलना चाहिए और उनको भी ज्वाइनिंग होनी चाहिए, हर हाल में होनी चाहिए। सरकार को इस पर एक मत होकर, सभी को एकजुट होकर उनके विरोध में कुछ आवाज़ें उठानी चाहिए ताकि आप पर कोई असर न पड़े। लेकिन जिनके साथ नाइंसाफ़ी हुआ उनका भी हक के लिए पूरी तरीके से दरवाज़ा खुला है और वो कोर्ट का दरवाज़ा देख रहे हैं और वो सही भी कर रहे हैं।